स्वागत आप सभी का मोटिवेशनल कहानियों में आज की कहानी का शीर्चक है स्वयम की एकागरता एक लड़का था बहुत ही होनहार तथा बगवान को मानने वाला वे हमेशा सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर मंदिर जाता था तथा पूरे मंद से मंदिर में ध्यान लगाता था एक दिन यू हुआ कि कुछ लोग मंदिर में बैठे थे तथा गपसब कर रहे थे और दूसरे लोगों की बुराई कर रहे थे उसी समय वे लड़का भी वहाँ चला गया तथा बगवान की अराधना करने लगा परन्तु उन लोगों की वज़े से वे एकाकरचित नहीं हो पा रहा था उसका ध्यान उनकी बातों पर जा रहा था ऐसे ही एक दो दिन निकल गए और वे उदास रहने लगा यह देख उसकी माता ने उसे उसका कारण पूछा तो वे बोला कि मैं मंदिर में एकाकरचित नहीं हो पाता क्योंकि वहाँ बैठे लोग, लोगों की चुगली करते हैं और मेरा ध्यान बंग हो जाता है तब मा बोली कोई बात नहीं कल जब जाओ तब एक पानी का पूरा भरा लोटा ले जाना और ध्यान रखना वे पानी थोड़ा सा भी गिरना नहीं चाहिए दूसरे दिन उसने ऐसे ही किया वे पानी का पूरा भरा लोटा ले कर धीरे धीरे मंदिर पहुचा और लोटा लिये लिये ही सारे काम करके घर आ गया घर आते ही मा ने पूछा क्यों बेटा आज लोगों की बाते सुनाई दी लड़का अश्चरे से बोला नहीं मा आज तो मेरा पूरा ध्यान लोटे पर था कि कही पानी गिरना जाए मा बोली इसका मतलब लोगों की बुराई तुमें परेशान नहीं कर रही थी बलकि बाते सुनना तुमें परेशान कर रही थी दोस्तों इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि जब तक हम ध्यान ना दे हमें कोई भी चीज विचलित नहीं कर सकती जिस चीज या बात पर हम ज़्यादा ध्यान देना चालू कर देते हैं वे भड़ती चली जाती है चाहे धन, चाहे दुख, चाहे सुक, चाहे किसी की चुगली आप पर कोई राज नहीं कर सकता अगर आप नहीं चाहो तो यही हमारे साथ होता है इधर उधर की बातों के कारण हम हमारा सो परतिशत काम में नहीं दे पाते जिसके कारण काम पूरे नहीं होते और दोस्त लोगों को दिया जाता है अपने काम से प्रेम करें और अपना सो परतिसत दें धन्यवाद